आज आपके लिए लेकर आया हूं एक ऐसा आईपीओ जिसमें मैं खुद अप्लाई करने वाला हूं। वैसे तो ये आईपीओ जो है आज से यानी कि 3 अगस्त से ओपन हो चुका है और 7 अगस्त तक रहेगा, यानी कि कल इसमें बिडिंग कर सकते हो आप और फिर मंडे को आप इसमें यदि चाहो तो अप्लाई कर सकते हो। अब मैं जब आपके साथ आईपीओ की डिटेल शेयर करता हूं, वैसे तो कम ही मैं आईपीओ डिस्कस करता हूं क्योंकि मैं आईपीओ कम ही एप्लीकेशन अब डालता हूं। आईपीओ उन लोगों के लिए ज़्यादा होता है जो नए नए मार्केट में एंट्री करते हैं, तो उनको लगता है कि आईपीओ से एकदम शॉर्ट टर्म में पैसा बना लें। हाँ ठीक है, बहुत सारे आईपीओ ऐसे आते हैं जो कि आपका पैसा 10-12 दिन में दुगना कर देते हैं। और इससे पहले भी मैंने जो लास्ट आईपीओ शेयर किया था आप लोगों के साथ, वो था आइडिया फोर्ज का आईपीओ। 100% के आसपास उसमें विद इन लिस्टिंग के 2-3 डेज में गेन आप लोगों को मिल गया था। लेकिन आजकल लोगों की मानसिकता इतनी खराब हो चुकी है, उस वीडियो के नीचे भी कई लोगों के कमेंट आए थे कि आप अपना ही डबल कर लो, ये कर लो, वो कर लो। तो ये कहने का मतलब क्या है कि आपको अपने विवेक का उपयोग करके इन्वेस्टिंग के डिसीजंस खुद लेने पड़ेंगे, नहीं तो लोग आपको डिस्ट्रैक्ट करने हमेशा आते रहेंगे। आपका पड़ोसी कोई भी हितैषी आपको भले ही ऊपर से दिखावे के लिए बोलते रहें, लेकिन कोई नहीं चाहेगा कि आपके पास पैसा हो उनसे ज़्यादा, भले ही वो चाहें कि हाँ आपका पड़ोसी का पैसा भी उनके पास पहुंच जाए। तो उस मानसिकता से आपको बच के रहना है। और मैं जो भी मेरे व्यूअर्स हैं आपको ये गारंटी दे सकता हूं कि कभी भी आपके साथ गलत इंफॉर्मेशन नहीं साझा करूंगा, कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन आपके साथ, कोई भी ऐसा स्टॉक म्यूचुअल फंड नहीं शेयर करूंगा जिससे कि मुझे लगे कि हाँ व्यूज पाने के लिए कभी नहीं कर सकता मैं। और ये ट्रस्ट आपको तभी आएगा जब आप एसोसिएटेड रहोगे, मेरे साथ जुड़े रहोगे। और मैं भी चाहता हूं कि मेरे साथ ऐसे ही लोग जुड़े रहें, ठीक है। तो चलते हैं वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज का जो आईपीओ है यह है SBFC Financial Services का आईपीओ। अब ये आपने शायद बहुत से लोगों ने सुन भी लिया होगा। SBFC Financial Service की शुरुआत 2008 में हुई थी। ये एक नॉन डिपॉजिटरी यानी कि नॉन डिपॉजिटिंग, ये आपके जो है फंड को लेकर कोई एफडी वगैरह saving स्कीम आपको नहीं देते हैं, ये लोन देने का काम करते हैं, ठीक है, जिसमें गोल्ड लोन देते हैं और जो स्मॉल एंटरप्राइजेज होती हैं या फिर लोगों को लोन की जरूरत होती है, इस प्रकार का लोन ये प्रोवाइड करते हैं। तो मैं आपके साथ यदि इस आईपीओ को शेयर कर रहा हूं और मैं भी खुद अप्लाई करने वाला हूं तो लिस्टिंग गेन भी इसमें मिलने की उम्मीद होगी। तो यदि आज की डेट में बात करें, जो फर्स्ट डे पर इसका सब्सक्रिप्शन हुआ है लगभग 2 गुना तो सब्सक्राइब हो चुका है, यानी कि ये 100% ओवर सब्सक्राइब हो चुका है, होने वाला है, भयंकर तरीके से सब्सक्राइब ये होगा। तो इसमें क्या बनता है आपकी लॉजिक अप्लाई करने का कि आप जिस भी कैटेगरी में अप्लाई करें वहां पर एक लोट के लिए अप्लाई करें तो अब आपके चांसेस थोड़े से बढ़ जाते हैं और कोई गारंटी नहीं कि आपको मिलेगा मिलेगा। मुझे तो बहुत ही कम आईपीओ अलॉट होता है। जो भी पिछले कुछ सालों में आईपीओ अलॉट हुए हैं वो अभी तक मेरे डीमेट अकाउंट में एज it is पड़े हुए हैं, कोई भी मैंने सेल नहीं किया है, उन पर भले ही कितना अच्छा गेन मिल रहा हो, लॉन्ग टर्म के लिए मैंने होल्ड कर लिए हैं। तो 57 यानी कि सत्तावन रुपए का तो इसका बिडिंग प्राइस है जो हायर साइड पर है, चौवन से सत्तावन, और 40 रुपए का इस पर जो है ग्रे मार्केट प्रीमियम आज की रेट में है। तो इसका मतलब क्या हुआ, 260 शेयर का एक लोड होगा जो कि चौदह हजार पंद्रह हजार रुपए के आसपास आपके पैसे लगेंगे और लगभग साढ़े दस हजार रुपए उस पर लिस्टिंग गेन आज की डेट में आपको जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है उसके हिसाब से मिलते हुए दिखाई दे रहा है। तो पंद्रह हजार रुपए लगाकर यदि आपको साढ़े दस हजार रुपए का प्रॉफिट होता है अगले दस बारह दिनों में तो बहुत अच्छी बात है। पांच हजार रुपए का भी होता है तो कौन सी बुरी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके लिए आप यदि चाहो अपना मतलब डिसीजन आप पर ही छोड़ूंगा फाइनल कि आप कर सकते हो। अब देख लेते हैं कि इसके फाइनल कुछ फाइनेंशियल्स कैसे हैं और कंपनी की स्ट्रेंथ क्या है और अपने जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनके कंपैरिजन में क्या आईपीओ सस्ता है या महंगा है या ऑन एन एवरेज प्राइस पर है। तो पहले कुछ फाइनेंशियल्स देख लेते हैं कंपनी के। यदि कंपनी के एसेट्स की बात करें 2020 में बयालीस करोड़ की एसेट्स थी, 2021 में बयालीस लगभग सिमिलर हैं, 2022 में 4515 यहाँ पर इंक्रीमेंट हुआ है अच्छा खासा, और 2023 में सत्तावन करोड़ की जो एसेट्स हैं यहाँ पर काफी अच्छी बढ़ोतरी देखने को मिली है। इसके बाद रेवेन्यू 444 करोड़ का लगभग यहाँ पर 2020 में था, उसके बाद 511 करोड़ का 2021 फाइनेंशियल ईयर में हो गया, अच्छी खासी बढ़ोतरी हुई है। इसके बाद अगेन 2022 में 530 करोड़ का जो है रेवेन्यू यहाँ पर हो गया, यहाँ पर भी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। अगेन 2023 में 530 करोड़ से बढ़कर 740 करोड़ की यहाँ पर रेवेन्यू जो देखने को मिल रहा है। अब चलते हैं जो मेन पार्ट होता है पैट यानी कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। 2020 के अंदर साढ़े पैंतीस करोड़ का प्रॉफिट, 2021 के अंदर पिचासी करोड़ का प्रॉफिट लगभग, यहाँ पर अच्छी खासी 50 करोड़ की बढ़ोतरी देखने को मिल रही है इस फाइनेंशियल ईयर में। आगे 2022 में चौंसठ दशमलव बावन करोड़ की जो है प्रॉफिट निकल कर आया एनपीएटी, ठीक है, तो यहाँ पर डिक्लाइन अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। अब 2023 की यदि बात करें एक सौ उनचास दशमलव चौहत्तर करोड़ का प्रॉफिट, यहां पर बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। अब देखते हैं कंपनी की टोटल बोरोइंग्स कितनी है। वैसे तो इसका डेट टू इक्विटी रेशियो 2.2 का है। जब मैं आपसे बोलता हूं कोई स्टॉक डिस्कस करता हूं तो लेस देन 1 या फिर लेस देन 0.5% का डेट टू इक्विटी रेशियो होना चाहिए, लेकिन एनबीएफसी और बैंकिंग के केस में ये जो है डेट का रेशियो जो है काम नहीं करता वहां पर, क्योंकि इनको डेट लेकर आके जो है अपना बिजनेस के लिए काम करना पड़ता है, ठीक है। तो बोरोइंग्स की यदि बात करें तो यहां पर 2022 में उनतीस सौ अड़तालीस करोड़ की बोरोइंग्स और 2023 में सैंतीस सौ पैंतालीस करोड़ की बोरोइंग्स। लगातार पिछले दो साल से तो बोरोइंग्स बढ़ रही हैं, इसके पहले कम थी, उससे पहले फिर बढ़ी हुई थी, तो ये तो अप डाउन चलता रहेगा। यहाँ पर तो फाइनेंशियल्स कंपनी के अच्छे देखने को मिल रहे हैं, अभी कोई खास दिक्कत है नहीं। और एक बात और बताऊं, बैंकिंग और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो फाइनेंस के एनबीएफसीज वगैरह कंपनीज हैं, अभी जो इंटरेस्ट रेट है, ब्याज दरें बढ़ी हुई हैं, आपको एफडी पर भी ज्यादा मिल रहा है, लेकिन आप यदि किसी प्रकार का लोन लेते हो तो आपको उस पर इंटरेस्ट भी ज्यादा देना पड़ रहा है, भले पर्सनल लोन हो, एजुकेशन लोन हो, क्रेडिट कार्ड का हो, या फिर हाउस लोन हो, होम लोन हो। तो ये क्यों है? क्योंकि आरबीआई ने रेपो रेट को बढ़ाया है। अब ये आगे जाकर कम भी किया जाएगा, अब कब कम होगा, एक साल, दो साल, पांच साल बाद, लेकिन होगा जरूर। तो जैसे ही लोन दरें कम होंगी, ब्याज दरें, तो वहां पर लोग रियलिटी में ज्यादा Investment करेंगे। जो लोग प्लान करते हैं कि हाँ ठीक है हम लोन लेकर अपना घर परचेस कर लें, प्लॉट ले लें या कुछ और काम कर लें, तो अभी वो बढ़े हुए ब्याज दरों को जो कंसीडर करते हैं कि हाँ ठीक है अभी नहीं, एक दो साल रुक जाते हैं, बाद में काम कर लेंगे। तो ये आगे जाके आपको ब्याज दरें कम होते हुए दिखाई देंगी, तो इनका काम और भी ज्यादा बढ़ जाएगा। जब काम बढ़ेगा तो इनका प्रॉफिट भी बढ़ेगा, तो कंपनी के जैसे जैसे रेवेन्यू और एनपीएटी बढ़ेगा तो इसका शेयर प्राइस में भी आपको एप्रिसिएशन देखने को मिलेगा। तो फ्यूचर के हिसाब से बैंकिंग और फाइनेंशियल सेक्टर्स अभी अच्छा है, इसमें आप निवेश कर सकते हो। अब कुछ और डेटा यदि देखते हैं तो कंपनी का जो पी रेशियो है वो फोर टू का है। और यदि इसके जो कॉम्पिटिटर हैं जैसे कि आवास फाइनेंशियल्स हो गया, होम फर्स्ट हो गया, तो वो लगभग 28 से 30 के पी पर ट्रेड कर रहे हैं, यानी कि कंपनी का प्राइस ज्यादा अट्रैक्टिव सस्ता नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी मार्केट में डिमांड बनी हुई है। और जो भी आईपीओ लेकर आते हैं कंपनीज, वो मार्केट यानी कि जब बढ़ोतरी पर होता है, जब मार्केट हाई पर होता है, उस समय आपको भर भर के आईपीओ आते हुए दिखाई देंगे। जब मार्केट में गिरावट होगी तो उस समय कंपनी आईपीओ लेकर नहीं आती है, क्योंकि वहां पर उनको वैल्यूएशन ठीक ठाक नहीं मिलता है, और जब मार्केट हाई पर होता है वैल्यूएशन अच्छा मिल जाता है। इसीलिए आईपीओ अब आते हुए आपको बहुत ज्यादा दिखाई देंगे। और यदि बात करें रिटर्न ऑन इक्विटी की, लगभग 10% की है, ठीक है। डेट टू इक्विटी मैंने बताया आपको 2.2% का है। आईपीओ की कुछ जरूरी डेट्स और डेट्स वगैरह, इसका साइज क्या है, फ्रेश इशू है, ऑफर फॉर सेल है, या फिर इसकी लास्ट डेट क्या है, अप्लाई कब है और लिस्टिंग कब होगी। उससे पहले आपको कुछ कंपनी की स्ट्रेंथ और वीकनेस आपको बता देता हूं, ये बहुत जरूरी जानना आपके लिए। तो SBFC Finance जो है ये एक नॉन डिपॉजिट एनबीएफसी कंपनी है, यानी कि डिपॉजिट्स इसमें आप नहीं करते हो, ये केवल लोन देती है। It offer secured MSME loans 79.3% जो इसके अंदर परसेंटेज है लोन, जो टोटल इसका एसेट अंडर मैनेजमेंट का है वो जो है एमएसएमई को लोन दिया गया उसमें से, यानी कि लगभग उनासी परसेंट एमएसएमई को इसने लोन दिया है, ठीक है, जो स्मॉल एंटरप्राइजेज होती हैं। और जो बचा हुआ है 17.5% का वो है गोल्ड लोन, और बाकी बचा हुआ 3% का लगभग वो जो है अनसिक्योर्ड लोन है, ठीक है। इसके बाद यदि स्ट्रेंथ की बात करें, ए पैन इंडिया जो है प्रेजेंस इनकी एक सौ बावन ब्रांचेज हैं इनकी अक्रॉस द इंडिया, यानी कि 120 सिटीज में इनकी प्रेजेंस है। And close relationship with our customers, यानी कि जो भी इनके 100%, it secures 100% of its customers through its in house sales team. इनका कहना है कि जो भी हमारे 100% कस्टमर्स हैं, हमारी इन हाउस सेल्स टीम जो है उसके द्वारा एक्यूमुलेट किए गए हैं। जो इनका स्टाफ है वही अप्रोच करता है, कस्टमर्स को लेकर आता है। और इनका जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है वो भी बहुत शानदार है इनके अकॉर्डिंग, वो है इनका भी 30.9% का in the financial year of 23, जो कि रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट होती है 15% की, जो डबल से भी ज्यादा इनके पास है, तो बहुत अच्छी बात है। अब देख लेते हैं कुछ वीकनेस भी इन्होंने मेंशन की है। Low provision coverage ratio and average of 40.2% of the last 3 years. पिछले 3 सालों में इन्होंने 40.2% के एनपीएस जो है रिकवर किए हैं। क्या मतलब हुआ? तो यदि 1 करोड़ का एनपीए था इनका, तो पिछले 3 साल में उसमें से ये 40 लैक्स की जो है मतलब एसेट जो है, जो लोन था उसको रिकवर कर पाए। और इनका जो एनपीए है वो भी हेल्दी है, लेस देन 3% है। यदि नेट एनपीए की बात करें तो 1.7% है, और यदि ग्रोस एनपीए की बात करें तो लगभग 2.2% के आसपास इनका जो ग्रोस एनपीए है। और आरबीआई बोलता है वो लेस देन 3% इनका रहना चाहिए, तो वो अंडर मतलब रेगुलेटरी है, जो आरबीआई के रूल्स हैं मतलब कंट्रोलेबल है, उसको मैनेज कर लेंगे, मैनेजेबल है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद जो वीकनेस और ये मेंशन कर रहे हैं, NBFC segment is highly competitive specially since banks entered in the gold loan. आपने देखा होगा गोल्ड लोन देने के काम जो है वो छोटे छोटे इंस्टीट्यूशंस करते थे, जो एनबीएफसी होती थी, जैसे कि मणप्पुरम फाइनेंस गोल्ड है और भी कई सारे थे। तो अब ये काम जो है बैंकें भी कर रही हैं, इसीलिए यहाँ पर एक कंपटीशन बढ़ गया है। लेकिन इनका जो 80% रेवेन्यू जनरेट होता है वो होता है एमएसएमई को लोन देने के कारण, तो यहाँ पर ये ठीक है, इनका काम आगे कंटिन्यू अच्छा होता रहेगा, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब देख लेते हैं कुछ जरूरी डेट्स जो हमारे लिए जानना बहुत जरूरी है। जैसे कि मैंने बताया 3 अगस्त को ओपन हुआ, 7 अगस्त को क्लोज हो जाएगा। 10 रुपए का जो है इसका फेस वैल्यू है, बहुत अच्छी बात है। आगे आपको डिवाइड स्प्लिट होते हुए दिख सकता है, जिससे कि आपके शेयर जो मल्टीप्लाई हो सकते हैं। चौवन से सत्तावन रुपए का शेयर प्राइस है, 260 शेयर्स का लोट होगा और टोटल जो इशू है ये है 1025 करोड़ का, जिसमें से कि 600 करोड़ का जो है फ्रेश इशू है, यानी कि मोर देन 50% का फ्रेश इशू है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। और यहाँ पर 425 करोड़ का जो है वो ऑफर फॉर सेल है, यानी कि कंपनी के प्रमोटर्स लेकर उसको निकल जाएंगे, ठीक है। 2 रुपए का एम्प्लॉय डिस्काउंट है पर शेयर, एम्प्लॉयज को डिस्काउंट दे रहे हैं। इसके बाद यदि बात करें यहाँ पर लिस्टिंग की और अलॉटमेंट की, तो यहाँ पर बेसिस ऑफ अलॉटमेंट हो जाएगा 10 अगस्त को, आपके जो रिफंड है यदि नहीं हुआ अलॉटमेंट तो 11 को, और क्रेडिट ऑफ शेयर्स 14 अगस्त को हो जाएगा, और जी आपकी लिस्टिंग होगी यहाँ पर 16 अगस्त को। तो अभी से, आज से 3 तारीख से और 16 अगस्त के बीच में आप इस आईपीओ में पैसा लगाकर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो आप इस पर लिस्टिंग गेन जो है आपको मिल सकता है यदि अलॉटमेंट आपको मिल गया। रिटेल का मिनिमम यदि एक लोट लगाते हो 260 शेयर आएंगे, 14,820 रुपए वैल्यू है। मैक्सिमम 13 लोट 3380 शेयर, 1,92,660 जो है वैल्यू वाइज बैठता है, क्योंकि रिटेल कैटेगरी जो होती है वो अंडर 2 लैक्स होती है। 2 लाख से ऊपर का यदि आप अप्लाई करते हो लोट साइज वैल्यू वाइज जो बैठता है तो आप एच एन आई यानी कि स्मॉल एच एन आई की कैटेगरी में चले जाओगे। तो यहाँ पर एच एन आई का देखने का कोई मतलब बनता नहीं है, हम लोग उसमें अप्लाई कर नहीं रहे हैं। यदि कोई करता है तो मैं आपको स्क्रीनशॉट शेयर कर दे रहा हूं, आप इससे देखकर डिटेल अप्लाई कर सकते हो। 78.83% की प्रमोटर होल्डिंग है। आफ्टर the इस आईपीओ के बाद 64.03% की प्रमोटर्स होल्डिंग हो जाएगी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो ये था all about the SBFC finance जो है आईपीओ के बारे में।
तो ये था
उम्मीद करता हूं आपको मोटा मोटा सारी जानकारी समझ में आ गई होगी जो आपके काम की है, ठीक है। तो आप यदि चाहो तो इसको एनालिसिस करके, अभी कल का दिन आपके पास है, फिर मंडे का दिन आपके पास है, 2 दिन है, 2 दिन में आप अप्लाई कर सकते हो। यदि आपके पास मल्टीपल डीमैट अकाउंट हैं लेकिन डिफरेंट पर्सन्स के अलग अलग पैन कार्ड के बेस पर, तो वहां से आप अप्लाई कर सकते हो। और उम्मीद करता हूं कि लिस्टिंग एंड ठीक होगा और लॉन्ग टर्म के लिए अगले 5 साल के लिए इस तरह की कंपनीज आपको पैसा बनाकर दे सकती हैं। यदि अच्छी लगी जानकारी तो बाकी लोगों के साथ भी साझा कर दें, जिससे कि हो सकता है उनका यदि अलॉटमेंट मिल गया तो उनके पैसे बन जाएंगे। लेकिन DISCLAIMER यही है कि अपना फाइनल डिसीजन आपको खुद लेना, मेरी तरफ से कोई रिकमेंडेशन सजेशन नहीं है। आपको यदि अप्लाई करना है वो आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।